बतल डेड़ लाक रुपे। बस लिया जा रहा है। ये तो आपको। पैसा लिया जा रहा है। मैं ये तो बताये नहीं है और सब दे रहे हैं। अपता नहीं मेरे तो बोड में घेफ हो गे, उस करन सा भी घर नहीं मिला मेरे को। तो भई अभी हम आ चुके हैं यहाँ पर कालका जी दिल्ली डेवलेप्मेंट अथॉर्टी द्वारा जो यहाँ पर शिरी नरेंद्र मोधी द्वारा जो धुगातन किया गया है कालका जी के फ्लैट्स बताए जा रहे थे जो घर तोड़े जा रहे हैं वो घर जो तोड़ने के बाद इन लोगों को यहाँ पर मकान दिया गया है तो उसी का सची परताल करने आज हम आए हैं और सुद्ध देशी सर्वे करने आए हैं तो आज उन्ही लोगों से जानते हैं ज कि लोग वहीं पर अपना गुजर बसर करते थे लेकिन अब यहाँ आके इनको कितना सुकून मिला है अब इन लोगों से जानते क्या नाम से आप लोगों को यहां पर शिप्ट कर दिया गया है को यहां पर कितनी सहुलियत है इसमें दो कमरा स होल मोथ प्रव inadequate प्रोब्लाम और कोई प्रोड पर करी neither या व कार तो है बहुत आधा बहुत अच्छा हैै लेकिन लूम कोई प्रोब्लम है और कोई पर नहीं पानी वानी की वेवस्था कहती है यह मुदी बोले थे विज्ञान भवन में पानी मीठा पानी देंगे कम रहे तरहां फसकलास दे दिया मेठा पानी अब कुछ कमी नहीं है पानी नहीं आ रही है कम यह कम आज़ा चलिए इतने सालों से यहां दुकान करके खा रही हूं देखो हमारा टीया उठाकर लेकर चले जा रहे है पुलीज वाले क्या करें बताब क्या करके खाए अच्छा यहां पर आपको भेज दिया तो कितनी सहूली अच्छा तो लग रहा है नहीं आप बढ़ी हम बढ़ी हम खुद परेशाने अब टीया उठाकर ले गए हमारा हम क् लोग लोक कितने लोग हैं यहां पर रहने वाले आप यहां नहीं रहती हैं आहां से आरहे हैं सामने से आये हैं तो मतलब मकान जो बनाए गए कपसे बन रहे हैं आप लोगों के लिए at facto कि अरने कि अधी आप में आप 기वारत here अरोज मुटने पहलें जहीं है और चल रही है ऑप या यहां रहे है जुगी में यहाँ पना पेट जोप एक वरना है बेटके मस्काव रोजगर छिंगा है और मकान मिल लोग यह देखिए यहां पर आप यहीं रहते हो लोग तो बच रहे हैं अरे बटा दो आप रहना ही तो है लेकिन एलोग बोल रोजगार चिन गया है देखो उधर से उधर रोजगार करता था ना यहां इतना दूर के दूर तो नहीं है पास है लेकिन दो तीन बच्चा है जिसका वो कैसे करा पाएगा बुध्ध बुड़ी है उनका नम पे घर आया तो वो दोनों रहे तो बच्चा बच्चा नहीं रहेगा उनको देखवाल कॉन करेगा और बच्चा भी कहां रहेगा यही कह रहे है ना जुग्डियों में भी तो ऐसे होता था ना आपके कौन से तीन चार घर होते हैं वह है नीचे नीचे से उपर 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 करके बना के रहते थे तो इसमें यह तो हो गया ना एक आपको अच्छी सोसाइटी दे दी गई है कितना 14 मंझिल है कि अब उसाइटी में नीचे भीमी मिला नहीं है ऑचा में यह जो आपको मकान दूदिया गया है क्या कुछ आप उसे पैसा वेचाभागज दिया आपको जब हम देंगे पैसा देंगे तो कागज मिले आत्य है तो प्तार है यह किया बोल कि पैसा लिया उन्टालेस कर लिए तो बताएं नहीं है तो भी दे रहे आप ही गर्वना के देर है यह दिल अब मतलब चल रही है जो सब पैसा दे रहें तो आप भी दे रहें यह नहीं पता चला पैसा क्यूं लिया जा रहा है लेकिन सब कुछ तो टीक है लेकिन रोजगार चीना जा रहा है हम लोग वहां पे रोड पे सब जीना लगाते है तो पैसा लगाए कि न बनाया था वह तो मकान आप कितने इस डाइम से रह रहे थे भूमें से सब बाइस साल हो गया बाइस साल में कभी तोड़ने का वहां पर अब यह सब रहते हैं पता नहीं सब बराबर आप क्या बोलके तोड़ा जा रहा है क्या नोट इस अब यह लोग जानते हैं अब यह लोग के पता अब यह आए हैं उदर से करते हैं करते हैं की तो बड़िया कर आ जा रहा है यह तो पूछना चाहरी हूए कि कि तुमाम लोगों से जो अपनी रोजी-्रोटी कमाते थे घर बना हुआ था यहां पर ने सालों से इनका तो यहां पर बेज रहे तो पैसा क्यों लिए जा रहा हैं वो तो मेडम देखिते यह लोग बता सकते हैं हम तो यहां पर अभी लिया नहीं है तो यहां बोक हो गया इनको जाधा यहां की काम करते हैं यहां पर तमाम सुविदा दी जा रही है अर्थिंग जानी की जो लाइने दी जा रही है तो इसलिए यहां पर यह तो काम करने मिल रहे हैं तो भी मुसीबत है और नहीं मिलते हैं तो इस लिए अच्छा करा है जुक्रिश उठाके निया मकान देदे दिए बनाने पैसे नहीं मांग रहे हैं देड़ लाग मांगने को ज्यादा वो निया कम नहीं है तो आप देटा है इतना तो इतना गर्दी वाद में इतनी बड़ी बहुत बड़ी बड़ी परक्राइब मैं देखने के लिए आपका भी क्या ऐसी बूख के रहे हैं नहीं हमारे जुग्यां से मकान मिला था जगे मिली खाली बनाया हमने अपने था हम तो इंद्रागांजी के टैम के थे महारे मापन बनाया आज हम उसमें रह हैं चाह मंजी बनाले कुछी बनालिया भाई हमने रह रहा है अराम से अब इनका कहना मतलब यह है कि बड़े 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 जो है माता पिता जो है और बच्चे बवह बेटे अब उसमें कहां रह पाएंगे का जगे तो करनी पढ़ती है जगे दिल में होती है आ के लोग ये कह रहे है कि एक कमरा एक हॉल दिया जा रहा है कार दो में से तो एक रहा लेकिन ये कि होने तो जुग्या के जोग्यों से अच्छा है मकान है जगे तो सब्सक्राइब नहीं आ रहा है अब वो अच्छा रहता है कि जो जो गुवर्मेंट में समझाने आए में देखने के लिए हम हम नहीं कुछ नहीं कर रहे होते मेरे ख्याल से शायद आप भी थोड़े सा आप आपके दिल में अगर मकान आप आप दक्षिन पूरी से आप बहु जो सुसाइटी टाइप बना के दे दिया जो कैम्प में रहते जुग्यों में रहते थे उनको एक आशियाना दिया है बहुत बहुत अच्छा काम दिया है लेकिन आप दक्षिन पूरी से आ करके इसकी तारीफ कर रहे हैं यह तो बहुत ही अच्छी बात है मैं देखने के ल और लेकशा काम पूरा 나 को अधर यह तो चार मंजल बना करे एक पी जाएंगे 2 problème आज मेरे एक बेटे के लिए बन गया मैं दूसरा बेटे के लिए काहां से करूँ मानता है थीक है यह आप एक मिनट तो चुप तो रिजिये मैं तो सुनिए जिनों के जिनों के मकान तोड़ दी भी मैं देख रहा हूं था वह लोग रोड़े थे वो लोग रोई थे कि हमारे में तरह समय आपको नहीं देखा वह अपना नहीं देखा आप नहीं है अभी इस्टे और लगा मानते हो क्या वोल रहे हैं तो बताएंगे ना इस्टे और अरे भाई साब सुन लीजिए ना आप सुनना ही नहीं चारे मुझे लग रहे हैं आप साथ महां से भेजे गए महरा तो नहीं है मैं कोई तो मैं उस नाम से क्या करना आपको बात बोल रहे हैं आप सुनी नहीं रहे हैं मैंने यह नहीं का कि हल्दुवानी में तोड़ दिये गए मैंने का तोड़ने का ओडर आया है अब लगों ने परदर्शन किया है ना तब वहां पे पीछे हटना पड़ा है सुप्रिम को अच्छी बात है यह नहीं गहरा है देखो शुनों यह पिदाईगी तो यह चोटी मकान है तो मैंने का मैंने जूगी मकान देना है कि अमने कभी देखा नहीं जूगी वालों को ब बहुत फाइदा किया है बहुत फाइदा किया जिस्ते बढ़कर के वह नहीं यह सारे गंदगी लोग रहते हैं लोग के समय है यह ग्लास रखते थे शेव एक साल तक पड़ा रहेगा कोई नहीं उठाता था अब एतने आज वी चोट ठकेता आ गया है कुछ भी एक ग्लास स कुछ नहीं है यहां नहीं वहां तो बहुत अच्छा है आपको क्यों नहीं मिला पता नहीं मेरे तो बोड में के फोगे उसकारण सावी घर नहीं मिला आपका मकान वहां से तोलग नाम भी के तोड़ने का तो नहीं मिल गया वहीं तक मेरे को बोलने की तुम्हारा यह जो गैफ है इसको निकाल के लाओ अब के कागज वागज दिखाया आपने सब कुछ दिखाया के कागज वागज है आपके बने नहीं सिर्व भिकास अदन में जा जाके कितने बार फाइल जम्हकरी अच्छे ये लोग बोड रहे हैं इन्होंने पैसा भी भरा आपने भरा है नहीं तो मेरा नाम ही नहीं आए अभी तक अभी सिले कि जब तक जब तक आप जुग्यों में रह रहे हो तब सिले के अभी तक के तो रिकॉर्ड ना आपका एक बिना एलेक्शन भी छोड दिया ना तो वहां को प्रवलम हो जाएगी और अधार कार्ड पैन कार्ड वोटर आईडी कार्ड सब पर सेम होना चीह है यह क्या लॉजिक है कि मतलब जिसने वोट नहीं दिया या किसी ने इलेक्शन छोड़ दिया तो उनको यह मकान नहीं मिलेगा अब कहीं ना कहीं तो गौवर्मेंट कुछ तो निकालेगी ना ना पर जो इन्होंने कि अनुदेल मुझे कि जो 인वाह टरा मुझे की एरों इनका केहने का मतलब हो यह तो पहले यह देखा झारा है कि ज conveंशन नहीं बहुतों कि रहा रहे है और कहीं और जाके तो वोट देने जाएंगे तो वोट निदे रहे इस चक्रम उनका पड़ गाई जैसे इनों ने बता है इनका भी गैप है तो हो सकता है इस चक्रम इनको नहीं मिला हो आपके पूरे हैं आपने वोट वोट दिया मेरा बीपी सिंगर टाइम का काट हो गया है सब कुछ अभी ले रखी हूं सब कुछ है अभी देखो किता साल से रहने बूमिय नहीं पर दो आपको आपको अभी तक चावी नहीं मिली है क्या बोला जा रहा है उन्होंने बोले कि आपके एरिये में जीते हुए हैं उनसे जाके अपना यह काम करवाओ तो तुम्हें तब घर मिलेगा तब तक मैंने कहां अमर का लोनी कहां जल भिहार कहां देशबंदुक कॉलिज के पास जो दफतर है वहां सारे जगे मैंने आपका नाम क्यों नहीं तो मेरा लिस्ट में नाम मेरे पीछे वाला और भी लोके के साथ हुआ है कि जिनका नाम नहीं आया तो मेरा चार साल कुछ परिसानी से गाउं रुकी थी आके देखा चार साल से मेरे लिस्ट में नहीं नहीं आ रहा मैं हर बारी इंतियार करती थी कि आप डालेंगे आप डालेंगे ऐसे दो तीन बारी निगल गया नहीं आया तो अब देखो बनवा लिया हमारे अडरस में 55 बड़ पड़ रहे हैं तो बताओ अब सारे पूराने धरे हूं तो कैसे हमें घर नहीं देंगे बताओ एक आप है इनको नहीं मिल रहा है और भी लोग आइनकों ठाप कट सरहा हूं अब वंने अगर शायकों कर दो टुछी मेले डे या षे यह वहा देखोगा इनकों कॉछ नहीं मिलेगाउ पापा भी देखके बोले कि आपो क्यों नहीं मेलेगा इनको नोटिस मिला है वहां के थोड़नेका साथ है कितने ताइम से हैं मेरे यह काम करते थे इसके कारण मेरे जब यह था ताभ इलिस्ट में नाम कड़ गया यह यह तो भो है इस यह देखो यह बी कार्ट थी एक आसा इस पहिंसर ही हमारे परणाय ते यह बीपी सिंग के टाइम के चालिस साल से जो आभी तक अब बताओ यह देखो आपका भी यह है तो यही मेरा बंद हो गया आप जाने के से लिष्ट में नाम ही नहीं आया तो यह तो मैंने आप बनवाया ना मैं पुराने पुराने राशन कार्ट पुराने अधार कार्ट सब कुछ क्या क्या ऐसा चीज़े नहीं है अब बाब जूद उसके आपका नंबर नहीं है हाँ हमें घर नहीं देंगे घर हम तो मेरा नाम नहीं बेटा अभी तक नाम आने के बाद पैसा दिया जाएगा उसके बाद एक लाग रुपे एक लाग से कुछ उपर अमाउंट को पे करना पड़ेगा तभी मुझे घर नहीं दे रहे हैं पहले जो बनाए जाते थे राशन नहीं हो नहीं समझ पाई अब मेरा किसी ने बनवाया तो डाल रहे हैं अच्छा तो यह देख रहे हैं कि जो एलेक्शन मतलब जो एक भी मिस नहीं करेगा तो उसको मिलेगा अच्छा अब बेटा यहीं सब वजा है अब चोबी जनौरी को मुझे बुलाए है विकास अदन म अब हम जाएंगे पतने हमें देंगे कि नहीं देंगे मेरा सीता नाम है और आपका नहीं मिला हुए हमारा अडरस यह 96 नहीं सबको मिला चाभी हो गए रहा मिला सबको बोल दे जाके स्रिप्ट हो सबका सबकुछ हो गाए मेरा नाम ही नहीं आया भी तलग अब नोटिस एक आपको मिल गया है मकार यह इतना चपल घिस ले रही है इनको अभी तक इनका नाम नहीं आया और हम लोग खुद जा रहे हैं इनके साथ हर जगे जाने पर रहा है मतलब इने वोट ना देने की सजा दी जा है वोट नहीं दिये पहले के और अभी दे रहे हैं दो तीन साल से तो भी नहीं आया नाम कड़िया नहीं समझ पाई में कोई टेबल ने छोटी थी कि मैंना जाओं डालने वो सब देखते से कि तुम्हारा नाम नहीं है यह तमाम लोगों से तो पैसा बढ़ा जा रहा क्या पुछ बोल के लिया जा रहा है आप लोगों से 1.5 लाक रुपे य लिये जाएंगे दो नहीं अब पता नहीं अब रहने से पता चलाएगा आगे छल के तो यह तो यह तमाम लोग है और आपका देखिए यह महिला है वहाँ पर जो जिनको अभी तक चाबी नहीं मिली है सीता नाम है इंका इनके पास सारे परूफ हमने देखे हैं लेकिन अभ यह अच्छा आप तमाम जो पददिकारी है जो अधिशी जी उनके पास गई है नहीं अभी नहीं गई मैं अब जाओंगी आई थे अभी चंद प्रकाश के पास तो आज भी नहीं मिलें इनके पास बहुत बार आ चुकी लक्षन से पहले भी अभी भी जीता ही जाएंगे जीत जोड़ेंगे तो मिलेंगे बॉट डालेंगे तो मिलेंगे इसमा इसी वज़े से इन लोगों ने वोट भी दिया लेकिन देखा ये जा रहा है कि अगर सभी लोग वोट दे रहे हैं तब ही उनको शायद चाह भी दी जा रही है लेकिन ये बात समझ नहीं आए कि तमाम और एक सोश्री लाग शालीस हजार जाना पोड से डीये हैँ भीτο लाख यकल लेलेके दिये हैं कैसार प्राइबेट लॉण ली हमारी पैटी नहीं लिए ऐँ लोगों वूग oni लिए हैं तीन रहे हजारन टीًद द Kerryं wonderful not प्राइबेट लोन ली आए पंदरा परसेंट पे डेट निकल लई थी क्या करें घर चूड़ जाता नहीं देते इसलिए देने पड़ा करजे लेने पड़ा साड़े तीन लाग भरने पड़ेंगे हमें अब रोजगार जो है जो आप रेड़ी पटरी पे लगाते थे सामान वह यहां लगा पाएंगे कहांँ नहीं देएंगे अधर कुछी एक महिला कह रही है कि हमारी रेडी वेडी को हटा दिया हटा दिया उता तो हम रेडी मकान दे दिया तो रोजगार चीनिया है अश्फा काम दन्र बेटी करती तो यह मखाते हैं यह सिलिए तेम्म लोग है जो बूमिन कैम केंपस एहां पर आदे लोग आचुके आदे लोग अभी यहां पर आने की फिराग में हैं और आदे लोगों को भी चावी मिली नहीं है मिलेगी तो वो लोग भी यहां पर परस्थान करेंगे लेकिन यह आप देखिए यह 14 मंजिला मकान बना हुआ है इसमें शायद लिफ्टे भी दी गई है 14 मंजिला मकान है लिफ्ट के साथ आपको मैं नीचे दिखा दू कि गैराज भी दिया गया है गाड़ी वाहन के लिए औ लेकिन इसमें मकान की जब मैंने बात पूछी कि कितना कमरा दिये गए है तो एक कमरा एक हॉल दिया गया है तो तमाम लोगों का यह भी कहना है कि हमारा और भी परिवार है तो वो कैसे रहेगा एक कमरा एक हॉल में यह तो हो गई अलग बात लेकिन आप यह सोचिए जो तम ता जो अभी आज मैंने पड़ताल दिखाई आपको कि तमाम लोगों के रोजगार भी छिन गए हैं अच्छी जगा तो दे दिये लेकिन अब रोजगार नहीं है तो यह एक अच्छा काम तो किया गया है लेकिन उसके पीछे भी एक लॉजिक है आपको मैं बता दू कि लोगो ने अगर वोट दिया है तो ही उनको यहां पर जो है मकान मिल रहा है और उनसे बोला भी गया है कि जीतेंगे तो यह मिलेगा आपको वोट देना है तो तमाम लोगों के यह राय थी तो यहां की सच्छी पड़ताल जो आज मैंने की कालका जी भुवियन कैंप जो तोड़े जा रहे हैं नोटिस दिया गया है और अब जो है उनको यहां पर प्रस्थान करने के लिए बेज दिया गया है तो तमाम लोगों के यह थी रहे तो इसी के साथ देखते रहे हैं जनित आवाज मेरे सेयोवी धर्मेद के साथ में पूजा कालका जी दुली